हेलो फ्रेंस रूबल्स किचिन आपका स्वागत ह्याँ है तो आज मैं यहां पर लौगा कोपड़ा बना है लॉकी करी कोपता तो लॉकी करी कोपता हम कैसे बनाते हैं चलिए बनाने स्टार्ट करते हैं वीडियो थोड़ी लंबी होगी तो मैं ज्यादा समय नहीं लूंगी इसमें आज एक्चुली मुझे कोल भी हो रहा है थोड़ा तो मेरी आबाज भी ऐसी निकल रही है तो यहाँ पर मैंने सबसे एक लॉकी ली सि और लॉप कड़ू कस कर लिया आज कर लॉकी अभी सीजन में सीजन भी चल रहा है और लॉकी अंदर से बिना सीट वाली आ रही है और लॉकी कापी अच्छी हो कजी होगी हो वालू और पनीर दौनों के डिया था और पाकी सथ में और मैंने कुछा बी अधना आड़ है यहांफे मैं अप सब क्या थोता हरागा ओर यहां और एक मैने ग्रीन चिरी ली है अगर आप स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो आप ज्यादा स्पाइसी इसको बना सकते हैं आप इसमें हरी मिर्च और ज्यादा एड़ कर लीजी एक से पर मैंने यहाँ पर बच्चे बड़े सब के लिए बनाई है यह रैसेपी तो मैं यहाँ पर ज्यादा मसाले एड़ नहीं करती हूं तो मैंने यहाँ पर हरा धनिया और हरी मिच्वी इसमें एड़ करती है अब साथी साथ में इसमें ड्राई मसाले इसमें एड़ करूंगी मैं हलका सा रैड़ चिली पाउडर लूंगी इसमें कोरियंडर पाउडर नमक में बाद में एड़ करूंगी क्योंकि मुझे इसमें बेसन एड़ करना है तो मैं यहां पर कम से कम बेसन में अपनी उसमें मैंने नमक डाल के लौकी को रखा हुआ था लौकी के अंदर जितना भी पानी होगा और वो निकल जाता है और आप बेसन उसके अक्वाडिंगी डाले और बेसन में छानने की इसलिए जरूरत नहीं है क्योंकि यह मेरा बेस जिस्ती हूं चक्की से तो इसमें काफी purity होती है तो मुझे छानने की जरूरत भी नहीं होती है और जो भी डिस में बनाती हूं काफी अच्छी बनके तरह तयार होती है तो देखी मैंने इसे दो ही चम्मच इसमें बेसन एड किया और बस एक चम्मच और पड़ेगा अगर दीजर फैंट देखा जाए तो आप इसमें कम से कब एक कटोरी आप उसको डाल सकते हैं बेसन को क्योंकि हम कोप्ता बना रहे हैं तो कोप्ता में थोड़ा बेसन मतलब ड्राइउ इंगी ज्यादा चाहिए होता है और ज्यादा भी ना डाने क्योंकि फिर ज्यादा डाने से क्या होता है कि वो खर्ण पकोड़े जो भी कोप्ते बनते हैं वो हार्ड हो जाते हैं और जो भी हम बैजिटेबिल कोप्ता बना रहे हैं उसका फ्लैवर भी खतम हो जाता है लौकी के बारे में तो आप जानती है क और लॉकी अगर हम डेली खाने में खाते हैं तो उससे कोई नुकसान भी नहीं होता है अच्छी होती है ग्रीन बैजी टेबिल हैं और बिटमिन्स होते हैं साथी साथ इसमें मिनरल्स भी काफी फाइवर होता है और यह हमारी दिमाग को भी ठंडा रखती है माइन को भी जिनका बीपी हाई या ब्लड प्रिशर की प्रॉप्लम है उनको भी जरूर यह इसका लॉकी का जूस पीना चाहिए और ब्लड प्यॉरी फाइव में भी यह काम बाता है लॉकी के बारे में तो काफी आपने जाना भी होगा डॉक्टर्स भी हमें आयर्वेदिक में तो सबसे ज़्यादा इसको रिगरमेंट किया जाता है और ऐलोपेटिक में भी डॉक्टर्स इसको रिगरमेंट करते है और दूसरा यह है कि बेट लॉस के लिए भी लॉकी हमार यहां पर मैंने लौकी में पहले से नमक डाल के रखा था तो अपना पाली छोड़ चुकी थी और नमक आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डाले ज्यादा नमक डालने से क्या होता है कि अगर ग्रेवी में नमक ज्यादा हो गया और पकोड़े में कम है तो वह बेलेंस बराबर हो जाता है क्योंकि वह ग्रेवी अब्सॉर्ब करता है तो उसमें ज्यादा फिर नमक नहीं लगता तो आप नमक सोस समझ कर ही थोड़ा सा एड़ करें इसमें मैंने इतनी लौकी में बस हाफ टी स्पून ही नमक एड़ किया था इससे जादा मुझे नमक पीस में जरुवत नहीं है और जिनको ब्लड पेशर हाई रहता है तो उनको तो बैसे भी नमक कम खाना चाहिए तो देखिए हम मैं हाँ पर स्पून से ही पकोड़े बनाती जाओंगी मेरा ओयल भी गरम हो चुका है और यह मैं पकोड़े रिफाइन ओयल में नहीं बना रही हूं मैं मस्टर ओयल में यह पकोड़ा बनाना पसंद करती हूं और पकोड़े में क्या है कि अगर आपके कोपते जो है अगर गोल भी नहीं होते हैं तो कोई टेंशन नहीं है किकी स्पून से तो शेप नहीं आ पाएगी दूसा इसमें टेस्ट अच्छा होना चाहिए अल्दा से भी यह काफी अच्छी फ्लबी बनेगे तो देखिए आप मैं यहां पर यह जब तक अपकोड़े बन रहे तो मैं यहां पर अपनी ग्रेवी की तैयारी कर लेती हूं तो यहां मैंने लिया है दो मीडियम साइज में टमाटर और प्याच्छी रिलगी है मीडियम साइज में हरी मिर्च ली है दो और जिंजर लिया है थोड़ा सा और गार्लिक पान से छे करिया मैंने गार्लिक की लिए हैं तो सबसे पहले मैंने हाफ टी स्पून और मैंने जीरा इसमें एड़ किया है एंड हाफ टी स्पून हींग बिरखना है् या जब तक निदेम कल टी स्पून और तक मेरे हींग अिमशी हैं और मैंने दो बड़े चममच्छी इसमें की अधुन्टी चोटी स्पून है तो मैंने इसके according ही मैंने इसमें दो इस्पून ओयल दिया है मस्टर्ड ओयल और पकोड़े इस हाई प्लेम भी नहीं बनाने हैं मेडियम हाई प्लेम पर ही आप पकोड़े बनाएं जो हमारे कोपते हैं इसमें कितना अच्छा कोपते में यहां ही प्लेम साटे हो चुका है तो यह मेरा प्यास गार्लिक आरा उसके बारिक चॉप किया हुआ था तो देखें यहां पर मेरा प्यास साटे हो चुका है अब इसमें हेला मैंने दाल चीनि कर दो से तीन मैंने तीन चा तीन चा ने लॉंग ली है और मैंने इसमे लिया हुआ है बड़ी लाइची एक बड़ी लाइची तो ही मैं खड़ी मसाले इसमें टेस्ट अच्छा आता है और ये दो ऐनकी में फाल मैंने टमाटन की आका हमा het और इधर मेरे ये पपाड़ी भी बन चुके हैं तो आप मैं मैं इसकी ग्रेवी की तयारी कर रही हूँ आप देख सकते हैं मेरे कोपते बन गए यहाँ पर टमाटर भी सौटे हो चुके हैं और ये देखेए ओयल भी छोड़ चुकाई टमाटर आप मैं इसमें मसाले एठ करण तो यहां बन टीश्पून मैंने टर्मरिक पाउडर, बन टीश्पून मैंने रैड चिली पाउडर, यह कस्मीदी लाल फिर्च है, और कोरियंडर पाउडर, मथाले मेरे नाज जने, इसमें यह टमाटर की प्यूरी का पानी मैंने इसमें एड कर दिया है, एक अच्छा सा बॉयल आएगा तब तब, आप देख सकते हैं सबजी में मेरा कितना अच्छा कलर आ रहा हुआ है, अब एक बॉयल आएगा, उसके बाद मैं इसमें कोपते डाल दूगी, देखिया आप इसमें काफी अच्छा यह बॉयल आ चुका है, अब मैंने यहाँ पर एक कटोरी दही जिसको फैट लिया था अच्छे से, और दही को चलाती रहना है हमें, छोड़ना नहीं है, और दही खटा नहीं होना चाहिए, और मैंने इस ग्रेवी में नमक नहीं एड़ किया है, अगर हमने नमक इसमें पहले से डाल दिया, तो दही हमारा फट जाएगा, और ग्रेवी करी हमारी बेकार हो जाएगी, इसमें एक अच्छा सा बॉइल आएगा, उसकी बात में इसमें कोपतें ऐड़ करूगी, और लास्ट में मैं नमक एड़ करूगी, तो देखे मेरी ग्रेवी उबल चुकी है, Zoom रधि बात, इसमें और आप मैं इसमें यह कोपते एड़ कर दूगी और यह बस अच्छा सा बॉयल आ जाएगा इसके बाद ही मैं इसको फ्लेम को आफ कर दूगी अब इस स्टेज में मैं इसमें नमक एड़ करूगी तो मैं यहाँ पर वन टी स्पून नमक साल्ट एड़ करूगी इसमें इसमें जादा मुझे नमक नहीं डालना इसमें तो यह मेरा लंच टाइम है मेरा यहाँ पर लंच त्यार हो चुका है बनकर और यह मेरी रेसीबी आपको कैसी लगी तो आप मुझे कमेंट्स करें लायक करें एंड सब्स्क्राइब भीज़रूर करें तो मैं अग्ली ऐसी अप तो आप देख सकते हैं मेरे यहां पर लॉकी कोपता करीबी बनके तयार हो चुकी है और यहां पर मैंने बासमती राइस बनाए हुए हैं और यह सेंबल का अचार है थोड़ा सा यहां पर यहां पर यह सलाद है और यह तो आप देखी रहे हैं मेरा लौकी कोपता करीबन के वेडी हो चुकी है मैं आपको इसे कट करके भी दिखाती हूं कि यह मेरे अंदर से कितने सॉफ्ट बने हैं आप देख सकते हैं तुरंती मैंने स्पूल लगाई और तुरंती डूट चुके हैं और काफी इन्होंने सीरप ग्रेवी को अब्सॉर्ब किया है तो चलिए फिर मैं ऐसी ही अपनी यूनिक रेसिपी में फिर मिलती हूं आप से तब तक के लिए बाइबाई एंड़िए और आप भी ऐसे ही एंजॉयल करें अपने लंच के साथ फिर मैं मिलती हूं कि व MATG sense फिर में मिलती हूं कि अईद्ज़न रेसित जाड़ा झालती ही झालती है कि तो खुझत अछों ग्रेवी आदी सल्वे छानी दूश्वे है भी बाहर ऑश है